Hello friends, mai Hu rajan और आप देख रहे हैं हमारे channel tailoring Guruji. Friends, आज के इस video में हम जानेंगे कि पुरानी कुर्ती और पुरानी सलवार का nap kaise लिया जाता है और इनका नाप लेकर के आप कटिंग करोगे तो किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर बात करेंगे फ्रेंड्स किन किन चीज़ों का हम नाप लेने के लिए आज बता रहे हैं, तो स्क्रीन पे आप पूरा देख सकते हैं। और ये तो बात हो गई कुर्तीज़ की। इसके बाद जैसे हम बात करेंगे सलवार की, तो सलवार में भी आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि आपको क्या-क्या चीज़ों का नाप लेना है। तो सलवार को भी मैं पूरा विस्तार से बताऊंगा। अभी सलवार को हटाते हैं, पहले शुरुआत करते हैं कुर्ती से। पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा ताकि कोई भी जानकारी आपसे मिस ना हो। तो देखिए फ्रेंड्स, ये एक simple kurti है गोल गले का। जैसे आपके पास भी इस तरह से कस्टमर्स के पुराने कपड़े आते होंगे नाप लेने के लिए। बहुत से लोग बॉडी मेजरमेंट नहीं देते हैं, पुराने सूट के मेजरमेंट से ही बनवा लेते हैं। तो पुराने सूट के मेजरमेंट से भी फिटिंग हंड्रेड परसेंट आती है, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। ठीक है, ये एक कंफ्यूजन मैं आप लोगों का दूर कर देता हूँ। लंबाई देखिए आपको कैसे नापना है। हमें क्या करना है, शोल्डर पे टेप रखना है और शोल्डर पे टेप रखने के बाद ये इस तरह से आपको पूरा पूरा लंबाई मेजर कर लेना है। ये एक चीज़ आप ध्यान रखोगे, खींच करके नापना है, थोड़ा सा, एकदम से लूज नहीं नापेंगे, थोड़ा सा खींच करके। ठीक है, ये हो गए लंबाई के बाद। अब हम कुर्ती को करते हैं थोड़ा सा साइड और देखेंगे चेस्ट, कमर और हिप को। ठीक है, तो यहाँ पर देखना, जैसे आप यहाँ पर नाप लोगे चेस्ट का, तो चेस्ट नापने के लिए ये देखिए, ये इस तरीके से आपको चेस्ट नापना है। अब यहीं पर मैं एक चीज़ और बता देता हूँ, कुछ लोग अपर चेस्ट का भी मेजरमेंट लेते हैं। जैसे यहाँ पे चेस्ट आ रहा है कितना, सत्रह इंच का, ये देखिए। और जैसे हम अपर चेस्ट को मन नापेंगे तो यहाँ पर देखो, ये अपर चेस्ट भी सत्रह इंच का है। कभी-कभी चेंजेस होते हैं, एक इंच का डेढ़ इंच का फर्क होता है, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर चार इंच पाँच इंच डिफरेंस है अपर चेस्ट और फुल बस्ट में, तो फिर आपको अपर चेस्ट नापना चाहिए। और दूसरा स्लीवलेस पैटर्न बनाने के लिए भी अपर चेस्ट को नापना चाहिए। चेस्ट की बात हो गई, सत्रह इंच चेस्ट आ रहा है। नीचे आते हैं कमर पे, और कमर पे देखेंगे, कमर यहाँ पे आ रहा है लगभग सोलह इंच का। ठीक है, चेस्ट कमर पे ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। और उसके बाद देखेंगे हम हिप को, तो हिप यहाँ पर आप नाप सकते हैं, ये इस तरीके से, ये देखिए लगभग साढ़े उन्नीस इंच का हिप आ रहा है। तो अभी तक ये सारी जानकारी क्लियर है। एक बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी जो मैं आप लोगों को देना चाहता हूँ, उस पर थोड़ा सा गौर करिएगा। ये चेस्ट नाप लिए, कमर नाप लिए, हिप नाप लिए, लेकिन इन चीज़ों को कहाँ पर नापना चाहिए पुराने सूट में, इसको भी ध्यान देना। जैसे चेस्ट की अगर बात करें हम, तो चेस्ट आपका आस्तीन के जस्ट नीचे आता है। ठीक है, ये देखिए यहाँ पर आपको चेस्ट मेजर करना चाहिए। इंच के माध्यम से इसको नहीं बता रहा हूँ, अनुभव से आप इसको देखेंगे। ये देखिए, कम से कम ये चार अंगुल नीचे आपको चेस्ट को नापना है, जिसको हम फुल बस्ट बोलते हैं। अपर चेस्ट जहां आपकी स्लीव फिट हुई है बिल्कुल उसके नीचे नापा जाता है, उसको अपर चेस्ट बोलते हैं। ये बिल्कुल क्लियर है। कमर के लिए एक चीज यहां पर नोटिस करना, जब भी आप कमर नापोगे तो ये जो राउंड शेप आया है ना, इसका सेंटर, ये देखो ये राउंड शेप पूरा बना हुआ है, इसका सेंटर आपको लेना है। ऐसा नहीं कि इंची टेप पकड़ के बैठ गए सेंटर नापने के लिए, ऐसा कुछ नहीं करना है। वो काम करते करते आपको ऑटोमेटिक से अनुभव हो जाएगा। ये चीजें मैं बिगिनर्स को ध्यान में रखते हुए बता रहा हूं, इसलिए इतनी बारीकी से बता रहा हूं। हिप की अगर बात करें तो हिप जो है आपको ये देखो, ये जो जहाँ से चौक खुली है वहाँ तक आप हिप समझेंगे, इसको हिप का मेजर करना है, ठीक है। और कभी-कभी इन चीज़ों का ध्यान रखना कि हिप जो है चेस्ट के हिसाब से, साइज़ के हिसाब से कम ज़्यादा होते हैं। ऐसा नहीं है कि हिप आपका कभी साढ़े इक्कीस पे आ गया, कभी बीस पे आ गया, कभी इक्कीस पे आ गया, बहुत इसमें वेरिएशंस होते हैं, कम ज़्यादा होते हैं। तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे। बस हिप जो है चेस्ट से ज़्यादा ही होता है, इस चीज़ का ध्यान रखना। जैसे चेस्ट आपका आ रहा है पैंतीस इंच तो हिप कम से कम सैंतीस इंच होगा, ठीक है, कम से कम बता रहा हूँ, उससे ज़्यादा भी हो सकते हैं, कम भी हो सकते हैं। ये बॉडी मेजरमेंट है या सूट का जब आप मेजरमेंट लेते हो तो हर किसी की बॉडी अलग-अलग होती है, उस हिसाब से ड्रेसेस बनते हैं। तो ये तो बात हो गई नॉर्मल टिप्स की। जैसे आगे बढ़े हम तो चौक जैसे हम नापते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, आप लोग क्या बोलते हो इसको बताना, हम तो चौक बोलते हैं, ठीक है। ये जो है तेरह इंच आ रहा है। इस तरह से आप इसको नाप करके देख सकते हो। उतने जरूरी नहीं होती हैं ये चीजें, लेकिन फिर भी अगर नाप लिए हैं तो ज्यादा बेटर। नीचे देखना, इसको बोलते हैं दामन। तो दामन को आप नापोगे इस प्रकार से, ये देखिए दामन कितना आ रहा है, ये भी साढ़े उन्नीस इंच ही आ रहा है। जैसे कि मैं बताता हूँ कि जितना हिप है उतना दामन लेंगे तो भी चलेगा। अब देखना, अब हम ऊपर आते हैं, गला, शोल्डर, आस्तीन वगैरह नापेंगे। तो उसके लिए देखना, सबसे पहले बताऊंगा मैं शोल्डर, ये जरूरी है। अब शोल्डर के लिए आपको एक चीज का ध्यान रखना है, एक आस्तीन के जॉइंट से दूसरे आस्तीन के जॉइंट, जैसे ये वाला हमने रखा, एक आस्तीन के जॉइंट से दूसरे आस्तीन के जॉइंट को नापना है, तो ये आ रहा है साढ़े दस इंच का शोल्डर, क्लियर है। लेकिन इस तरह से नापते हुए आप ये गला नाप लेना, गला कितना आ रहा है, गला यहां पर है लगभग पौने पांच इंच का। इस चीज को थोड़ा सा ध्यान दोगे कि जैसे ये जो आपका फैलाव है ये बराबर सेट होना चाहिए। गला आपका यहाँ पे कितना आना चाहिए, पांच इंच का आना चाहिए, क्योंकि सूट में आमतौर पे हम ढाई इंच के गले रखते हैं, तो गला आपका पांच इंच होना चाहिए। इस तरह से जमा के रखोगे और ऐसा जमाने के बाद शोल्डर को नाप के देखना, तो ये देखिए शोल्डर में यहाँ पर थोड़े चेंजेस आए, जैसे कि ये हो गया पौने ग्यारह इंच या ग्यारह इंच लगभग। तो जैसे आप गले को अगर ठीक से नहीं रखें तो शोल्डर का मेजरमेंट लेने में पुराने सूट में यहीं पर दिक्कत होता है। और बहुत से लोग बोलते हैं कि पुराने सूट का नाप लेने से फिटिंग सही नहीं आती, तो ये बिल्कुल गलत है। यही सब चीज़ें थोड़ी-थोड़ी मिस्टेक हो जाती हैं, बस इन चीज़ों का ध्यान रखना। जैसे गला आपको नापना है तो उसके लिए मैं बता देता हूँ, ये जो गला है पीछे का, इस तरह से तिरछा नापते हो तो तिरछा नाप लेना, साढ़े छः इंच आ रहा है। सीधा नापोगे तो सीधा नाप सकते हो, उसमें ये छः इंच आएगा। तो ये इस टाइप से होते हैं, जैसे नापोगे वैसे कटिंग करना है। पीछे गले की बात हो गई, वैसे ही सामने का गला आपको नापना है, ठीक। तो ये है सामने का गला, इसको भी देख लो, ये भी सेम ही है, ये देखो लगभग साढ़े छः इंच का। अब यहाँ पे बात करते हैं आस्तीन। तो आस्तीन की जो लंबाई है उसको कैसे नापोगे, ध्यान दीजिए, ये यहाँ पर रखना जॉइंट पे टेप और पूरा कॉर्नर तक नाप लेना। आस्तीन कितना आ रहा है, लगभग पौने चार इंच का, ठीक। और उसके बाद जो है आस्तीन की गोलाई, तो ये इस टाइप से नापना है, लगभग छः इंच का रहा है, हो गया। अब देखना armhole, ये आपका आस्तीन का भी armhole होगा और सूट का भी। कैसे नापते हैं, तो इसको तिरछा नापते हैं। चलो मैं इसको टेबल पर रख के बहुत अच्छे से बता रहा हूँ कैसे armhole को नापा जाता है। वैसे तो मैं armhole राउंड नापने के लिए या कटिंग में भी इसका यूज़ नहीं बताता हूँ, लेकिन फिर भी अगर आपको नापना है चेक करने के पर्पज़ से तो इस तरह से नापोगे। साढ़े सात पौने आठ इंच का इसका armhole बैठ रहा है, ठीक है। डबल में अगर बात करें तो लगभग साढ़े पंद्रह इंच, पंद्रह इंच इस टाइप से आएंगे। क्लियर है। ये होगा पूरा कुर्ती का मेजरमेंट। अगर कुछ चीज़ें छूट गई हैं तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो, नेक्स्ट वीडियो में उस चीज़ को मैं टारगेट करूंगा। इसके बाद हम बात करेंगे सलवार की, ठीक है। सलवार में क्या-क्या चीज़ें आपको नापनी है, इसके लिए सिंपली आपको एक सलवार लेना है। जैसे आपके पास पुराने किसी कस्टमर का सलवार आया हुआ है, पुराना कपड़ा होता है, तो इन चीज़ों में आप इस बात का ध्यान रखना कि कस्टमर से पहले ही पूछ लिया जाए कि जो कपड़ा उन्होंने दिया है उसमें फिटिंग उनकी कैसी है। अगर फिटिंग बिल्कुल प्रॉपर है तो कस्टमर से दूसरा सवाल ये करें कि आपको इसमें कुछ चेंजेस तो नहीं कराने, ठीक है। इन चीज़ों का आप ध्यान रखना और जो चेंजेस वो बोल रहे हैं उसको आप अच्छे से नोट करके रखें। अभी देखिए सलवार में आपको ये लंबाई नापना है, तो लंबाई नापना बिल्कुल बेसिक है। जैसे यहाँ पे आ रहा है लगभग उनचालीस इंच, ठीक है। ये ऊपर हमने कमर बेल्ट पे टेप रखा और टोटल उनचालीस इंच नापे हैं, तो ये क्लियर होना चाहिए, किसी भी तरह का कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए। उसके बाद सलवार में वैसे ज़्यादा चीज़ें नहीं नापी जाती। पैर की ये गोलाई है, इसको नाप लेते हैं। ये कितना आ रहा है, ये आ रहा है साढ़े छः इंच, ठीक। और अब देखिए आसन, जिसके लिए आप लोग लगातार सवाल करते हैं, आसन कैसे नापना चाहिए, पुराने सूट में कैसे नापना चाहिए। तो पूरा कमर बेल्ट आप यहाँ पर लेंगे और ये जो मियानी जो ज्वाइंट करते हैं ये वाला सिलाई यहाँ तक देखना, इसका आसन कितना आ रहा है, साढ़े चौदह इंच, ठीक है। और उसके बाद आप एक चीज़ नाप लेना, वो है कमर बेल्ट। कमर बेल्ट कितना है या कमर कितना है, तो ये इस टाइप से नापोगे। ये कितना आ रहा है, इक्कीस इंच का। तो फ्रेंड्स बस इतनी चीज़ें होती हैं सलवार में मेज़र करने के लिए। कस्टमर्स जब भी कपड़े लेकर के आते हैं तो एक चीज़ का ध्यान रखना कि वो लोग पुराने कपड़े लेकर के आते हैं, कभी-कभी कुछ लोग फटे हुए कपड़े भी लेकर के आ जाते हैं, तो आपको केवल नाप लेना है और उनके पुराने कपड़े को आप संभाल करके रखें, क्योंकि वो नाप लेने के बाद जैसे आप कटिंग भी कर रहे हैं तो आपको उसकी ज़रूरत पड़ सकती है, सिलाई करते वक्त भी आपको ज़रूरत पड़ सकती है, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। पुराने कपड़े से इस तरीके से नाप लिया जाता है। ये चीज़ मुझे क्लियर करना था। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं rajan आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।